कोरोना के संक्रमण और लॉकडाउन की वजह से विभिन्न स्थानों पर फंसे हुए प्रवासी मजदूरों को अपने अपने गृह राज्यों में भेजने के लिए गहलोत सरकार पूरी तरीके से गंभीर है। ऐसे में घर वापसी के लिए मजदूरों की रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया शुरू हो गई है। इसी के चलते राज्य सरकार लगातार इन मजदूरों की घर वापसी के इंतजाम कर रही है। इसी कड़ी में Jaipur से उत्तर प्रदेश के लिए 4 ट्रेन की व्यवस्था की गई, जिसमें करीब 5000 प्रवासी मजदूरों को घर भेजा जा रहा है। इस दौरान मंगलवार को एक ट्रेन में करीब 1400 मजदूरों की घर वापसी हो रही है। इसी बीच सभी इंतजामों का जायजा लिया हमारे संवाददाता लोकेश ओला ने।
एक बार फिर प्रवासी मजदूरों को भेजने का सिलसिला लगातार शुरू हो चुका है। Jaipur जिले से लगातार प्रवासी मजदूर जैसे यूपी, बिहार और उत्तराखंड सहित जो आसपास के जिलों के मजदूरों को भेजा जा रहा है। जिस तरह से आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि जिला प्रशासन की ओर से इन यूपी के मजदूरों को लगातार भेजा जा रहा है। आज और सहित अब 18 मई तक तकरीबन 4 ट्रेनों के जरिए इन मजदूरों को भेजा जा रहा है। मजदूरों को भेजने के दौरान तमाम जो कोविड-19 के दौरान जो WHO की गाइडलाइन है उसके निर्देशानुसार जो सभी नियम है वो फॉलो करने पड़ रहे हैं। जिस तरह से जिला प्रशासन की ओर से जो व्यवस्थाएं की गई थी वो सुनिश्चित, और जिस तरह से आप जो तस्वीरों में देख सकते हैं किस तरह से पहले एक मेडिकल चेकअप करवाया जाता है, मेडिकल चेकअप के बाद में इनको बसों से भर यहाँ से रवाना किया जाता है। सोशल डिस्टेंसिंग का विशेष ख्याल रखा जाता है इस दौरान, और इसके बाद में ट्रेन के जरिए इन मजदूरों को उत्तर प्रदेश भेजा जाएगा। इन सभी बातों को लेकर हमारे साथ Jaipur उपखंड के SDM हमारे साथ मौजूद है। सर, किस तरह से इनकी तमाम जो नियम है कानून उनको ध्यान में रखते हुए इनको भेजा जा रहा है, कौन कौन सावधानियां बरतनी पड़ रही है इस दौरान?
सर, इस टाइम सबसे पहली बात तो यह है कि राजस्थान सरकार ने जो ई मित्र के माध्यम से अपना पंजीयन कराने की जो सुविधा दी है, सबसे पहले उसका ध्यान रख रहे हैं। उसमें जो पंजीकृत लोग हैं उनकी लिस्ट निकाल के फिर उनको फ़ोन कॉल कर रहे हैं। हमारी टीमें लगातार 12 घंटे लगभग फ़ोन कॉल में लगे हुए हैं और जो लोग उनमें से बताते हैं कि वो जाने के इच्छुक हैं उन लोगों की लिस्ट बनाकर फिर उनको टाइम बताया जाता है कि उनको इस जगह एकत्रित होना है। आप अभी देख रहे हैं कि विशेष रूप से सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखते हुए इनकी लाइनिंग कराई जा रही है, छाया की व्यवस्था भी यहाँ है। उसके बाद इनकी मेडिकल स्क्रीनिंग कराई जाएगी और फिर इनको बसेस में बिठा के रेलवे स्टेशन ले जाया जाएगा। रेलवे स्टेशन पे भी सोशल डिस्टेंसिंग का सारा ध्यान रखा जाएगा। अभी हम इनको दोपहर का खाना और रास्ते के लिए बिस्किट और नमकीन के पैकेट्स दे रहे हैं, पानी की बॉटल्स भी दे रहे हैं। और क्योंकि ट्रेन 6 बजे है इसलिए इनको शाम का खाना भी जैसे ट्रेन रवाना होगी उस टाइम इनके साथ रखवाया जाएगा। शाम के खाने में ये भी ध्यान रखा गया है कि वो ख़राब नहीं हो, तो इसलिए पूड़ी और अचार की व्यवस्था की गई है ताकि वो ये यदि 9-10 बजे भी उसको खाते हैं तो इनको इस तरह की दिक्कत नहीं हो।
पानी की व्यवस्था भी रेलवे स्टेशन पर अलग है और डॉक्टर्स की टीम आप देख रहे हैं सोशल डिस्टेंसिंग में।
इस बार कुछ विशेष व्यवस्था की गई जो तमाम यूपी के जिलों के अनुसार उनको डिवाइड किया गया और उसी के अनुसार भेजा जा रहा है। तो आज कितनों को भेजा जाएगा और आगामी दिनों में कितनी ट्रेनों के जरिए इनको भेजा जाएगा मजदूरों को?
लगातार अभी तक का जो शेड्यूल एक वीक का आया है, लगातार एक ट्रेन या दो ट्रेन 14 तारीख से आगे शायद टेंटेटिव दो ट्रेन से स्टार्ट हो जाएंगी। तो यूपी और बिहार के लोगों को भेजने का कार्यक्रम प्रारंभ हो गया है। वेस्ट बंगाल के लोगों को भी का भी शेड्यूल आ गया है। तो इस तरह से लगातार श्रमिकों को व्यवस्थित तरीके से भेजने, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो अपने घर इस टाइम जाना चाहते हैं, तो इनको सुव्यवस्थित तरीके से भेजने के लिए जिलेवार ट्रेन का एक स्टेशन तय करके उसके आसपास के क्षेत्र के लोगों को उस ट्रेन में बिठा के भिजवाया जा रहा है, ताकि वो यहाँ से भी व्यवस्थित जाएं और जिस ज़िले में और जिस राज्य में वो जा रहे हैं वहाँ भी उनको व्यवस्थित उनके घर तक पहुँचाया जा सके।
तो जिस तरह से एसडीएम युगांतर शर्मा ने जिस तरह से बताया कि जो सोशल डिस्टेंसिंग सहित तो तमाम बातों का ध्यान में रखते हुए इनको भेजा, जिस तरह से आप जो तस्वीर में हम दोबारा दिखाना चाहेंगे कि एक लाइन बनाई गई है, लाइन के अनुसार इनको अलग अलग बिठाया गया है। विशेष तौर से जिलों के अनुसार इनको इस बार भेजा जा रहा है और उसी को ध्यान में रखते हुए जिला प्रशासन की ओर से अलग अलग ट्रेनों के जरिए जो अलग अलग जिलों में इन मजदूरों को भेजने की जो कवायद है वो जारी है। Jaipur से कैमरामैन यश माथुर के साथ में लोकेश ओला, A1TV।